Now, now we are going to discuss about dependence. जैसे ही मैंने power के टॉपिक को एक्सप्लेन करना स्टार्ट किया था और मैंने आपको ये बात बोली कि power is function of dependency. किसी भी पर्सन में हमारे ऊपर तभी power हो सकती है जब हम उसके ऊपर डिपेंडेंट हैं, और जितनी ज़्यादा बड़ी डिपेंडेंसी होगी सामने वाले पर्सन के पास में उतनी ज़्यादा power होगी। और आप ये देख लीजिए कि अगर कोई चीज़ जो है वो बहुत ज़्यादा प्लेंटी में अवेलेबल है, उस केस के अंदर उस पर्सन की जो power है वो कम हो जाएगी। ये बहुत अच्छे से जब हम स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट पढ़ते हैं उस केस के अंदर भी ये चीज़ आती है कि जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको एक बात बताऊं कि जितने भी कार मैन्युफैक्चरर्स हैं, अगर वो टायर की बात करें तो ज़्यादा से ज़्यादा आप मान लीजिए कि चार पांच बड़े टायर मैन्युफैक्चरर्स जो हैं वो इंडिया में होंगे जिनका टायर कार में यूज किया जा सकता है। तब इसमें क्या हुआ कि अचानक से जो टायर इंडस्ट्री के जो सप्लायर्स हैं उनकी power थोड़ी सी बढ़ जाती है। लेकिन वेयर एज अगर मैं बात करूं कि जो फास्टनर्स हैं, नट बोल्ट बनाने वाले हैं, उनका नंबर डेफिनेटली टायर मैन्युफैक्चरर्स से बहुत ज़्यादा है, तो उनके पास में इतनी ज़्यादा power नहीं रह जाती है कि वो कार कंपनी को इन्फ्लुएंस कर सके, उसके अकॉर्डिंग जो है वो बिहेवियर कार कंपनी करे। तो simple, power is function of dependence. जितनी ज़्यादा डिपेंडेंसी उतनी ज़्यादा सामने वाले के पास में power. अब ये है कि डिपेंडेंसी बनती कैसे है। डिपेंडेंसी तब बनेगी कि जिन रिसोर्सेज की हम बात कर रहे हैं अगर उनमें तीन कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, तीन क्राइटेरिया में वो रिसोर्सेज अगर फिट हो रहे हैं तो आपकी जो डिपेंडेंसी है वो कम या ज़्यादा हो जाएगी। वो तीन क्राइटेरिया कौन-कौन से हैं?
फर्स्ट वन है इम्पोर्टेंस, सेकंड नंबर जो है वो है कि स्कैरसिटी है या नहीं, कमी है या नहीं उनकी, और दूसरा ये है कि उनका सब्स्टिट्यूट अवेलेबल है या नहीं। अगर उनका सब्स्टिट्यूट अवेलेबल नहीं है तो डेफिनेटली उनके पास में ज़्यादा power होगी। अब हम इन तीनों क्राइटेरियाज को वन बाय वन डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले नंबर पे जो है वो है इम्पोर्टेंट, इम्पोर्टेंस। अगर आप ह्यूमन बीइंग की बात करें तो अगर ह्यूमन बीइंग कोई है वो आपके ऑर्गेनाइजेशन में बहुत ही इम्पोर्टेंट टास्क परफॉर्म करता है तो आप मान लीजिए कि उसके पास में power ज़्यादा होगी। हाँ ठीक है, सोर्स ऑफ power उसका एक्सपर्टाइज हो सकता है। जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल दिया कि इंटेल जो चिप डिजाइनिंग कंपनी है जो मदरबोर्ड, प्रोसेसर वगैरह बनाती है, उसके अंदर जितने भी चिप डिजाइनर्स हैं उनके पास में अपनी expert power है। कारण क्योंकि वो बहुत ही इम्पोर्टेंट टास्क परफॉर्म कर रहे हैं। दूसरी चीज़ है कि ज़्यादातर कंपनीज जो हैं वो uncertainty को अवॉइड करती हैं। ज़्यादातर कंपनीज जो हैं वो अनसर्टेनिटीज़ को अवॉइड करती हैं। तो अगर हम एफएमसीजी सेक्टर की बात करें तो वहाँ पे जो प्रोडक्शन इंजीनियर्स हैं उनकी इतनी इम्पोर्टेंस नहीं है जितनी कि मार्केटिंग डिपार्टमेंट के लोगों की है। क्योंकि सपोज आपकी कंपनी अगर हेयर हेयर ऑयल बना रही है या कोई सोप बना रही है या कोई क्रीम पाउडर बना रही है, तो वहाँ पे जो प्रोडक्शन इंजीनियर्स हैं उनकी इतनी power नहीं है, जबकि जो मार्केटिंग डिपार्टमेंट है जो उन सारी चीज़ों को सेल आउट करेगा, उसकी स्ट्रेटजीज चलेंगी, तो उनकी power थोड़ी सी ज़्यादा हो जाती है, क्योंकि यहाँ पे इम्पोर्टेंस ऑफ मार्केटिंग डिपार्टमेंट जो है वो हाई है। लेकिन अगर आईटी फर्म है और वहाँ पे जो प्रोग्रामर्स हैं जो कोडिंग करते हैं उनका एक्सपर्टाइज ज़्यादा है, तो उस केस में वहाँ पे प्रोग्रामर और जो कोडिंग करने वाले जो लोग हैं उनकी इम्पोर्टेंस ज़्यादा हो जाती है, तो उनके पास में power ज़्यादा हो जाएगी।
जो नेक्स्ट है वो है स्केरसिटी। स्केरसिटी का मतलब होता है किसी भी चीज़ की कमी, और अगर इसका आप अपोजिट वर्ड देखें तो वो आ जाएगा प्लेंटी ऑफ, जिसको अपन बोलते हैं अरे बहुत है। जो प्रोडक्ट, जो ह्यूमन बीइंग बहुत ज़्यादा अवेलेबल है, उसका आप मान लीजिए कि उसके पास में कभी भी power नहीं होगी। उस प्रोडक्ट का जो सप्लायर है या वो जो ह्यूमन बीइंग है जिसकी सप्लाई बहुत अवेलेबल है, वहाँ पे हमेशा power कम होगी। लेकिन अगर हम organizations की बात करें और पर्टिकुलर कोई एक ऐसी स्किल है या ऐसी लेबर है जिसकी डिमांड बहुत ज़्यादा है लेकिन सप्लाई बहुत कम है, वहाँ पे हमेशा लेबर की power मैनेजमेंट के ऊपर चलेगी। लेबर अपने अकॉर्डिंगली मैनेजमेंट को आ, मतलब बिहेव करने पे मजबूर कर सकता है। यहाँ मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ कि जैसे मैंने पहले भी डॉक्टर्स का जो है वो जिक्र किया कि भाई उनकी बहुत power हमारे ऊपर चल रही होती है। तो आप देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि डॉक्टर का जो है वो हर एक पर्सन की लाइफ में बहुत इम्पोर्टेंट रोल है। दूसरी चीज़ ये है कि अगर आप कॉलेजेस की बात करें तो डॉक्टर्स की सप्लाई भी बहुत कम है। जितने इंजीनियरिंग कॉलेजेज होंगे या जितने बीए बीकॉम एमबीए के कॉलेजेज होंगे, उनके कंपैरेटिवली मेडिकल कॉलेज का नंबर्स भी कम है। फिर कि जो मेडिकल कॉलेज में एडमिशन लेता है और फिर एमबीबीएस करके बाहर आता है और फिर अगर वो अपने पीजी के लिए जाते हैं तो उसमें आप देखिए कि जो न्यूरोलॉजी होगी उसमें बहुत कम जो है वो सीट्स होती हैं, तो इसलिए आपकी सिटी के अंदर बहुत कम न्यूरोलॉजिस्ट, न्यूरोसर्जन या फिर न्यूरोफिजिशियन आपको मिलेंगे। तो उनकी इतनी ज़्यादा डिमांड है और सप्लाई कम है, इस कारण से हमेशा किसी भी हॉस्पिटल के लिए उनकी इम्पोर्टेंस अचानक से ज़्यादा हो जाती है, क्योंकि वो थोड़े से स्केयर हैं, स्केरसिटी हैं, कम है, उनका नंबर्स जो है वो कम है।
नेक्स्ट जो है वो मैंने आपको बोला कि सब्स्टिट्यूट है या नहीं है। किसी भी पर्सन का अगर आपके पास में सब्स्टिट्यूट अवेलेबल है, आपके पास में नंबर ऑफ अल्टरनेटिव्स ज़्यादा हैं, तो आप ये मान लीजिए कि उस पर्सन की power आप पे काम नहीं करेगी अगर आपके पास में उसका सब्स्टिट्यूट है, अल्टरनेटिव्स अवेलेबल हैं। नॉर्मली यूनिवर्सिटीज़ के अंदर जिन एकेडमिशियन फैकल्टी मेंबर्स के जो रिसर्च पेपर ज़्यादा पब्लिश हैं और वो बहुत ज़्यादा पॉपुलर फेस हैं मार्केट के अंदर, उस केस में यूनिवर्सिटीज़ ऐसे प्रोफेसर्स को हायर करना पसंद करती हैं जिनका नंबर ऑफ पब्लिकेशंस ज़्यादा हैं और जो पॉपुलर फेसेस हैं एजुकेशन फील्ड के। तो ऑटोमेटिकली यहाँ पे क्या हो रहा है कि उनका आपके पास में सब्स्टिट्यूट नहीं है। हाँ, आपको और बहुत सारे फैकल्टी मेंबर मिल जाएंगे, लेकिन उनका पेपर पब्लिकेशन जो है वो रिसर्च पब्लिकेशन इतना नहीं होगा। तो इस कारण से उनके ऊपर यूनिवर्सिटीज़ इतना डिपेंड नहीं रहती हैं जिनके पब्लिकेशन नहीं हो, पॉपुलर फेसेस भी नहीं हो, वो अगर जॉब छोड़ के भी जा रहा है तो यूनिवर्सिटी उसको मनाने वाली नहीं है कि अरे भैया आप मत जाओ। लेकिन अगर पब्लिकेशंस ज़्यादा हैं और पॉपुलर फेस है, उस केस में उसकी power यूनिवर्सिटी पे भी चलती है।